जोगी अब bikini पहनाओगे, नचाओगे, घुमाओगे, फिराओगे और फिर गाने को नाम दोगे besharam रंग और फिर चाहोगे कि हिंदू इस बात पर नाराज ना हो। pathaan फिल्म के besharam रंग गाने पर एक बार फिर से गुस्सा फूटा है एक्टर Mukesh Khanna का। Mukesh Khanna पहले भी इस गाने को स्लैम कर चुके हैं और इस बार इस गाने की उन्होंने कठोर निंदा की है। Mukesh Khanna ने एक स्टेटमेंट दिया है जिसमें उन्होंने shahrukh khan, deepika padukone और यशराज फिल्म्स को खरी खरी सुनाई है। उन्होंने besharam रंग गाने को लेकर कहा, bikini जोगिया रंग की, अश्लीलता और अभद्रता, इसके ऊपर से गाने का नाम besharam रंग और फिर घुमा फिरा रहे हो, नचा रहे हो। इतना दुस्साहस और फिर भी उम्मीद करते हो कि भगवा रंग को पावन मानने वाले हिंदू नाराज ना हो और गाने के खिलाफ खड़े ना हो। हिंदू अवश्य नाराज होंगे, अवश्य गाने के खिलाफ खड़े होंगे और खड़े हो भी रहे हैं। अब besharam रंग गाने को और इस फिल्म को भगवान ही बचाए। इतना ही नहीं, Mukesh Khanna ने सेंसर बोर्ड पर भी सवाल खड़ा किया है। उन्होंने कहा है कि अगर जो लोग सेंसर बोर्ड में फिल्मों को पास करने के लिए बैठे हैं उन्हें हिंदू धर्म का ध्यान नहीं, तो फिर इन सेंसर बोर्ड के मेंबर्स को हटाने की जरूरत है। दीपिका की भगवा bikini वाला सीन कट होना चाहिए या bikini का रंग चेंज होना चाहिए और जब तक ये नहीं होगा तब तक इन प्रोड्यूसर्स को एक संदेश नहीं जाएगा, ये इसी तरह से हिंदू धर्म को छलते रहेंगे। कुछ इस तरीके से Mukesh Khanna का गुस्सा फूटा है भगवा रंग की bikini और besharam रंग पर। इस बीच खबर ये भी आ रही है कि फिल्म के मेकर्स शायद से फिल्म का नाम चेंज कर सकते हैं और besharam रंग गाने के अंदर भी चेंजेस कर सकते हैं।